Well hello everyone welcome back to the channel and finally finally Royal Enfield ने अपने एडवेंचर यूज़र्स के लिए एक और नई एडवेंचर बाइक दे दी है, जो कि एक ऐसी बाइक साबित होने वाली है जो सच में काफ़ी ज़्यादा मार्केट पकड़ेगी। यानी कि ये बाइक बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये बाइक काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ भारतीय बाज़ार में उतारी गई है और बहुत ही अच्छे फीचर्स जैसे कि ये कम हाइट के साथ आएगी, लो प्राइस के साथ आएगी, मल्टीपल वेरिएंट्स ऑप्शन के साथ आएगी और काफ़ी अच्छी कंफर्ट के साथ आएगी। ये बाइक आपको अर्बन में देखने मिलेगी, जैसे कि आप इस बाइक को डेली यूज़, सिटी राइड या फिर कह लें एडवेंचर राइड में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बाइक बहुत ही ज़्यादा जानदार होने वाली है। बने रहिए इस वीडियो में। वीडियो में एंड तक हम इस बाइक के रिलेटेड सारी जानकारी देने वाले हैं, सारे फीचर्स आपको बताने वाले हैं, किस प्राइस पॉइंट पे आएगी वो चीज़ें भी बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस बाइक के फ्रंट से। सबसे पहले फ्रंट में आपको एक फुल एलईडी हेडलैम्प सेटअप नजर आएगा, जो कि हाई बीम लो बीम के साथ में आपको फ्रंट की लाइट प्रोवाइड करवाएगा। किसी भी तरीके का हेलोजन नहीं यूज़ किया गया है। एलईडी सेटअप के साथ ये बाइक आपको फ्रंट से प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही साथ टर्न इंडिकेटर्स की अगर बात करी जाए तो टर्न इंडिकेटर्स भी आपको एलईडी ही नजर आएंगे, जो कि लुक्स वाइज काफ़ी ज़्यादा जानदार लगते हैं, जो कि पूरी तरीके से इंस्पायर्ड हैं Himalayan 450 के, के साथ में। वहीं बात करूँ मैं फ्रंट टायर की, तो वन ट्वेंटी सेक्शन का आपको फ्रंट में टायर मिलेगा, सत्रह इंच का अलॉय व्हील के साथ में ट्यूबलेस टायर विद फ्रंट में डिस्क विद एबीएस के साथ में ये आपको देखने के लिए मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छा साइज के साथ ये बाइक आपको फ्रंट में परफॉर्मेंस देगी। ये सबसे अच्छी खास चीज़ लगी कि इसके अंदर आपको फ्रंट में ही 120 सेक्शन का एक ट्यूबलेस टायर नजर आएगा। साथ ही साथ ट्यूबलेस टायर और एबीएस, इन सब चीज़ों के बेनिफिट्स तो आप जानते ही हैं कि ये चीज़ें कितनी ज़्यादा काम की हो सकती हैं जब आप एडवेंचर पे जाते हैं अपनी बाइक को लेकर, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील और कंफर्ट निकल के आता है। एक छोटा सा वीक पॉइंट लगा जो कि है इस बाइक का फ्यूल टैंक। अब फ्यूल टैंक जो है, हालांकि इन्होंने काफ़ी अच्छा क्वालिटी यूज़ की, काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स हैं, काफ़ी अच्छे इस पर ब्रांडिंग लोगोज हैं, बट स्टिल ये फ्यूल टैंक है सिर्फ 11 लीटर का। अब मैं ऐसा इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि ये 11 लीटर है तो बहुत है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ, पर अगर आप एडवेंचर पे जाएंगे तो आपको इस फ्यूल को बार बार फिल करवाना पड़ेगा, क्योंकि 11 लीटर काफ़ी कम पड़ जाता है एज कंपेयर Himalayan 450, वहाँ आपको 17 लीटर का फ्यूल का टैंक देखने के लिए मिलता है। बात करिए इसके इंजन की, तो इंजन पूरी तरीके से इंस्पायर्ड है Royal Enfield Himalayan 450 की तरफ से। इस बाइक का जो नाम रखा गया है वो रखा गया है गोरिल्ला 450 और इस पे आपको ब्रांड लोगो भी, ब्रांड बैजिंग भी देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ फोर 450 की बैजिंग भी मिल जाएगी। इंजन की अगर मैं बात करूं तो इंजन यहाँ पर आपको 452 CC single cylinder four valve B S six phase two engine ready देखने के लिए मिल जाता है, जो जनरेट करेगा 40 पीएस की पावर एंड 40 न्यूटन मीटर का टॉर्क। 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये देखने को मिलेगी और ये इंजन पूरा इंस्पायर्ड है Himalayan 450। ये इंस्पायर्ड क्या कहूँ, वही वाला इंजन सीधा यहाँ पर दे दिया गया है। आपको Himalayan 450 का ये नेकेड वर्जन या फिर कह लें उसी तरीके से आपको ये नया वर्जन देखने के लिए मिलेगा। अब इसको मैं Himalayan का छोटा भाई तो नहीं कहूँगा क्योंकि इसकी जो हाइट है Himalayan से बहुत ज़्यादा अलग है, Himalayan से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है इसकी सीट हाइट और काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट अलग निकल के आता है। इसको मैं कहूँगा सीधा सीधा हंटर का बड़ा भाई। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हंटर जो है हमारे शॉर्ट हाइट राइडर के लिए सबसे पहली वन एंड ओनली ऐसी बाइक बनी थी जो कि रॉयल एनफील्ड यूजर्स के लिए शॉर्ट हाइट वालों के लिए बनी थी और इसकी हाइट भी काफ़ी अच्छी निकल के आती है। बात करिए इसके फ्रंट रेयर टायर की, तो रेयर में काफ़ी बड़े साइज का टायर यूज़ किया गया है जो कि है 160 बाई 60 सेक्शन का एक ट्यूबलेस टायर 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ में। अगेन यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा ह्यूज टायर मिलेगा। टेल टैम्प की बात करी जाए तो टेल पूरी तरीके से इंस्पायर्ड है ये Himalayan 450 से। साथ ही साथ रेयर में भी आपको एबीएस ऑफर कर दिया जाएगा रॉयल एनफील्ड की तरफ से। इस बाइक ने सेफ्टी में कहीं से कहीं तक कोई कमी नहीं छोड़ी है। रॉयल एनफील्ड अपनी इस बाइक में काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी दे रहा है। सीट हाइट आपको 780 यानी कि ओनली 780 mm की सीट हाइट नजर आएगी, जिससे चलते ओनली 5.3 इंच से इस बाइक को आप इजीली चला सकते हैं। अगर आप शॉर्ट हाइट राइडर हैं, ये बाइक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर और काम की हो सकती है अगर आप शॉर्ट हाइट राइडर हैं, जैसे कि मैं। मेरी हाइट है 5.4 इंच। मैं पर्सनली इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानूंगा अगर इस बाइक को मैं इजीली चला सकूं, क्योंकि इस बाइक को मैं आराम से कंसिडर कर सकता हूं, एडवेंचर भी कर सकता हूं। आप यहाँ पर आप एक और चीज़ खास जानेंगे जो है एग्जॉस्ट। एग्जॉस्ट सेम वही कॉपी किया गया या फिर कह लें सेम वही वाला यूज़ किया गया है जो Himalayan 450 में आपको देखने के लिए मिला था, वही सेम एग्जॉस्ट यहाँ पर यूज़ किया गया है। हालांकि मैंने साउंड पहले भी सुना रखा है इस गाड़ी का, तो साउंड में किसी भी तरीके का कोई खास बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ इंजन सेम वही Himalayan 450 का दिया गया है और एग्जॉस्ट पर्सनली रॉयल एनफील्ड का वन एंड ओनली बाइक का एग्जॉस्ट ऐसा है जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया है। बात करिए रेयर सस्पेंशन की, तो रेयर में आपको एक मोनोशॉक सस्पेंशन नज़र आ जाएगा जो कुछ स्टेप्स एडजस्टेबल होगा, यानी कि आप इस बाइक की थोड़ी सी हाइट ऊपर नीचे अप एंड डाउन भी कर सकते हैं। मोनोशॉक सस्पेंशन होगा, काफ़ी अच्छी है। रेयर में भी आपको कंफर्ट प्रोवाइड करवा देगा और काफ़ी बढ़िया यहाँ आपको पीछे से काफ़ी कंफर्ट निकल के आएगा। और यहाँ पर आपको फ्रंट में जो सस्पेंशन मिलते हैं वो मिलते हैं टेलीस्कोपिक सस्पेंशन फ्रंट के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। अभी बात कर लेते हैं रेयर सेक्शन की, यानी कि टेल की। तो टेल जो है, सीट जो है, वो पूरी तरीके से इंस्पायर्ड है Himalayan से। Himalayan जो 450 वेरिएंट है उससे पूरी तरीके से इंस्पायर्ड है। पीछे से आप किसी भी तरीके का कोई बदलाव इसके अंदर फील नहीं कर सकते हैं। आपको ऑलमोस्ट डिट्टो सेम पीछे का नज़ारा वही Himalayan 450 का नज़र आएगा। और इसकी सीट हाइट मैं पहले भी बता चुका हूँ, एक बार फिर बता देता हूँ, ओनली 780 mm है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करी जाए तो ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है।
169 mm इसका ग्राउंड क्लियरेंस है। एक बार मैं इसकी आपको टेल रियर लाइट शो कर देता हूँ। रियर की जो लाइट है, इसके टर्न इंडिकेटर्स जो हैं, टर्न इंडिकेटर्स के अंदर ही आपको रेयर की लाइट नजर आ जाएगी, जैसा कि आपने पहले देखा था Himalayan के 450 वेरिएंट में, मतलब कि टर्न इंडिकेटर्स हैं उन्हीं के अंदर आपको टेल लाइट देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। आपका खर्चा ही बचेगा, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कई बार क्या होता है, टेल लाइट टूट जाती है, इंडिकेटर टूट जाता है, जाहिर सी बात है पीछे से कुछ लगेगा तो ऑब्वियसली सी टेल लाइट और इंडिकेटर जाएंगे ही। यहाँ क्या होगा, अगर आपका इंडिकेटर गया है तो आपकी टेल लाइट भी जाएगी और आप एक ही साथ उसे बदलवा सकते हैं। ये वीक पॉइंट भी बन सकता है और ये प्लस पॉइंट भी बन सकता है। वीक पॉइंट इसलिए क्योंकि आपके अभी बात कर लेते हैं आ, इसकी सीट की। तो सीट को मैं नहीं कहना चाहूँगा कि ये Himalayan से इंस्पायर्ड है, ये इंस्पायर्ड है अपनी मीटियोर से। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेन राइडर की आप मेन सीट देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा कर्व दिया गया है ताकि ये सीट हाइट को थोड़ा सा एडजस्ट कर सकें, यानी कि सीट हाइट को और नीचे कर सकें, जिससे कि आप देख रहे होंगे आपको पिलियन राइडर जो है वो थोड़ा सा ऊपर नजर आएगा, बट मेन राइडर जो है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ बैठेगा और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबली ईजिली इस बाइक पे बैठ सकता है। ग्रैब हैंडल्स आपको शो हो रहे होंगे, ग्रैब हैंडल्स कुछ इस तरीके के पाइप साइड में यूज़ किए गए हैं। आप एड ऑन एसेसरीज कह लें या फिर अनदर मार्केट से कह लें, आप कुछ चीज़ें एड ऑन लगवा सकते हैं। ऐसा कुछ अभी रिवील नहीं किया है रॉयल एनफील्ड ने, क्योंकि बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में इस बाइक को आप रोड पे चलते हुए देखेंगे, बट अभी फिलहाल इस बाइक को ऑफिशियली लॉन्च किया गया है। बात करी जाए पीछे से एक बार और शो कर देता हूँ टेल का, तो यहाँ आपको ग्रैब हैंडल जो है वो सिंगल पाइप ही देखने के लिए मिलते हैं। ग्रैब हैंडल में किसी भी तरीके का कोई नया मटेरियल वैसे यूज नहीं किया गया है या फिर कोई खास अट्रैक्टिव फील नहीं दिलाया है। यहाँ पर आपको सिंगल छोटे-छोटे दो पाइप नजर आएंगे जो कि दोनों ही तरफ आपको एक अच्छी बिल्डेबल ग्रिप दे देंगे, जैसे कि पिलियन राइडर बैठेगा, पिलियन राइडर को किसी भी तरीके का कोई दिक्कत नहीं आएगा। अभी बात कर लूं मैं थोड़ा सा ओवरव्यू की। ओवरव्यू में सबसे पहले आपको फ्यूल लिड दिख जाता है, फ्यूल कैप जो कि थोड़ा सा साइड में दिया गया है, काफी अच्छा है। बात करी जाए इसके हैंडल बार की, तो हैंडल बार आपको सिंगल पाइप देखने मिलेगा, थोड़ा सा ऊपर दिया गया है जो कि इस बाइक को काफी अच्छा फील देगा, दिलाएगा, यानी कि बाइक जो राइड करेगा उसको बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट निकल के आएगा, बैठने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट हो जाएगा, सिंगल पाइप हैंडल बार नज़र आएगा। स्विचेस अगर आप देखें तो स्विचेस में किसी भी तरीके का बदलाव नहीं है, स्विचेस वही सेम रखे गए हैं जो आपको Himalayan में देखने को मिलते थे, जैसे कि पासिंग लाइट जैसे फीचर एक ही स्विच में दिए गए हैं, टर्न इंडिकेटर और नीचे की तरफ आपको हॉर्न देखने के लिए मिल जाता है और आगे की तरफ एक और छोटा सा बटन देखने के लिए मिल जाता है। और इसके अंदर आपको अभी कुछ ज़्यादा रिवील तो नहीं किया है रॉयल एनफील्ड ने, बट बहुत ही जल्द इस बाइक से रिलेटेड और भी बहुत सारी जानकारी आपको हमारे चैनल पर देखने के लिए मिलेंगी। तो ऑब्वियसली सी बात है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाएँ। दूसरी तरफ की अगर मैं बात करूँ तो दूसरी तरफ आपको एक एक ही स्विच मिलेगा जिसके अंदर सेल्फ इंजन किल स्विच नजर आएगा। आगे की तरफ आपको एक और रेड बटन देखने के लिए मिल जाता है। वहीं नीचे अगर मैं बात करूं तो नीचे की तरफ आपको एम बटन नज़र आ जाएगा, जैसे कि सेल्फ के साथ सेल्फ भी यहाँ नज़र आता है। आप इजीली इस बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं, सिंगल टच में कह लें या फिर सिंगल सेल्फ में कह लें, इस बाइक को आप इजीली स्टार्ट कर सकते हैं। अभी बात कर लूँ मैं मीटर की, तो यहाँ आपको दो वेरिएंट्स नजर, नजर आएंगे, जिसके अंदर सबसे पहला वेरिएंट जो आएगा जिसके अंदर आपको फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नजर आएगा, जो कि पूरी तरीके से यानी या फिर कह लें पूरा इंस्पायर्ड वही उठाया हुआ है Royal Enfield Himalayan 450 वाला। इसके अंदर आपको फुल डिजिटल मिलेगा, स्पीडोमीटर देखने के लिए मिल जाएगा, वहीं नीचे की तरफ side stand cut off, neutral, odometer और नए नए कनेक्टिविटी जैसे फीचर इसके अंदर आपको नजर आ जाएंगे। फ्यूल गेज भी यहाँ ये आपको प्रोवाइड करवा देगा, सारी कनेक्टिविटी के साथ में सारे फीचर्स नजर आ जाएंगे। बात करिए दूसरे वाले मीटर की, तो ये लो मॉडल मिलेगा, इसके अंदर आपको एक प्रॉपर एनालॉग मीटर देखने मिलेगा, साइड में छोटी सी एक डिस्प्ले देखने मिल जाएगी, वहीं मेन मीटर के अंदर भी आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। हालांकि ये एनालॉग है बट इसके अंदर सारे फीचर मिलेंगे। Side stand, gear, speedometer, odometer, trip, ऐसे सारे फीचर इस बाइक के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे इस मॉडल में भी, और इसके अंदर आपको ब्लिंकर्स जैसी सारी चीजें नजर आ जाएंगी। बात करी जाए यहाँ पर एक साइड व्यू की, तो साइड व्यू से अगर आप देखोगे तो काफी अच्छा एक आपको काफी अच्छा फील निकल के आएगा ये बाइक देगी। इसके अंदर आपको टोटल चार कलर ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि पहले ग्रे आपको मैंने शो कर दिया, ग्रे के साथ अगला देखेंगे तो ब्लैक, रेड, येलो का कॉम्बिनेशन मिलेगा जो कि काफी अच्छा निकल के आता है। वहीं दूसरे की बात करिए तो यहाँ रेड और एक और कलर का कॉम्बिनेशन नजर आएगा जो कि बहुत ही ज्यादा यूनिक एंड बहुत ही ज्यादा स्पोर्टी फील दिलाएगा। हालांकि ये स्पोर्ट बाइक है नहीं बट फील काफी अच्छा निकल के आएगा। वहीं तीसरे कलर की अगर बात करिए तो ब्लू और व्हाइट या फिर कह लें ग्रे, ऐसे कलर कॉम्बिनेशन के साथ निकल के आएगा। बात करिए चौथे कलर की तो यहाँ ये येलो और थोड़ा सा ब्लैक टाइप में कुछ कलर में देखने मिलेगा और ये कलर काफी ज्यादा जानदार निकल के आते हैं। Total five colour options Royal Enfield Himalayan, Royal Enfield Guerrilla आपको देने वाला है। इस बाइक के अंदर आपको टोटल फाइव कलर ऑप्शन मिलेंगे। बात करी जाए प्राइसिंग की तो प्राइस मात्र two lakh thirty nine thousand ex showroom से स्टार्ट होकर two lakh fifty four thousand ex showroom पे आपको देखने के लिए मिलेगी। और मिड वेरिएंट जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगा two lakh forty nine thousand, मतलब कि आ, मतलब बेस टू टॉप लगभग 10 से पंद्रह हज़ार का फ़र्क रखा गया है, ज़्यादा बड़ा फ़र्क रखा नहीं गया है, बट स्टिल ये बहुत ही ज़्यादा काम की बाइक होने वाली है। अगर आपकी हाइट पाँच फुट चार इंच है, इस बाइक को आप इजीली कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इस बाइक को आप भारतीय बाजार में यूज़ कर सकते हो, मार्केट में यूज़ कर सकते हो और लॉन्ग ड्राइव करते समय भी यूज़ कर सकते हो। तो ये बाइक काफ़ी ज़्यादा काम की होने वाली है। अब आप मेरे को अपना ओपिनियन जरूर शेयर कीजिएगा इस बाइक से रिलेटेड, आपको कैसी लगी है गोरिल्ला 450, हमें कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर।